Shah Rukh Khan के जिस स्टेटस को, जिस स्टारडम को हम बाहर सुनते पढ़ते रहते हैं, आपको सेट के ऊपर आपको लगेगा कि नहीं, ये बिल्कुल नया अभिनेता है। हमने Sangharsh जो पहली फ़िल्म हम लोगों ने साथ में की थी, जानवर हमने साथ में की, तो उनके साथ काम करते हुए आपको, आप hanste Khelte हुए काम कर देते हैं।
हाँ। जी। Aamir Khan.
उनके साथ काम नहीं हुआ। सलमान जी के साथ अभी तक हमने काम करने का अवसर हमें नहीं मिला।
नहीं हुआ है।
भट्ट साहब बहुत कमाल के अभिनेता निर्देशक हैं, उनको जीवन की बहुत समझ है, उन्होंने जीवन को बहुत अच्छे से और गहराई के साथ जिया है, समझा है।
निर्देशक है। एक छोटा सा सेगमेंट है जिसमें मैं कुछ अ, कलाकारों के एक्टर्स या डायरेक्टर्स के नाम लूँगा और आपको उनसे जुड़ी जो भी आपकी एक फेवरेट मेमोरी है, जो भी एक मोमेंट है, वो प्लीज़ शेयर करिएगा। चाहे वो हो सकता है पहली मुलाकात हो या कोई भी और, जो भी आपकी फेवरेट रही हो। तो पहला नाम Akshay Kumar.
अद्भुत, उनके साथ काम करते हुए मैंने चार पांच फिल्में की हैं और बहुत hardworking और जोवियल व्यक्ति हैं, बहुत आनंद के साथ काम करते हैं अक्षय।
हम्म। हम्म। कोई फेवरेट मोमेंट, कोई वाकया याद है उनसे जुड़ा कुछ?
सारे के सारे हमने Sangharsh जो पहली फिल्म हम लोगों ने साथ में की थी, जानवर हमने साथ में की, तो उनके साथ काम करते हुए आपको, आप hanste Khelte हुए काम कर देते हैं और बहुत अनुशासित व्यक्ति हैं।
हाँ। जी। हाँ।
तो एक बड़ी अच्छी चीज़ होती है कि अक्षय के साथ आपको पता होता है कि अगर दो बजे पैकअप होना है तो दो बजे पैकअप हो ही जाएगा।
हो जाएगा। ठीक है, अगले हैं शाहरुख खान।
वो भी बहुत ज़िंदा दिल व्यक्ति हैं और उनके साथ काम करते हुए भी मुझे, अभी हमने pathaan में काम किया तो बहुत सुख मिला।
हम्म।
और आज भी वो अपने प्रत्येक शॉट को बिल्कुल ऐसे देते हैं जैसे नया लड़का दे रहा हो और ये पहला शॉट हो। तो मुझे उनका जो, और चूँकि वो अत्यंत बुद्धिमान व्यक्ति हैं, बहुत पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, भाषा के ऊपर उनका असाधारण अधिकार है, वो चाहे हिंदी हो, अंग्रेज़ी हो, उर्दू हो, और बहुत सारी चीज़ें हैं जो उनके साथ सीखने योग्य हैं। और जब आप उनके साथ काम करते हैं तो कोई भी व्यक्ति हो, आपको कभी भी शाहरुख खान के जिस स्टेटस को, जिस स्टारडम को हम बाहर सुनते पढ़ते रहते हैं, आपको सेट के ऊपर आपको लगेगा कि नहीं, ये बिल्कुल नया अभिनेता है और ये बिल्कुल वैसी उसी मनोभाव से गुजर रहे हैं जिस मनोभाव से आप गुजर रहे हैं। तो इक्वालिटी के साथ वो काम करते हैं।
ठीक है, अगले हैं Aamir Khan.
अभी तक उनके साथ मैंने काम नहीं किया, लेकिन काम करना वो, वो उनके साथ था नहीं।
गुलाम का जो एक सीन था उनके साथ नहीं था, लेकिन कोई मुलाकात हो पाई थी तब?
हाँ जी, मुलाकात आमिर साहब के साथ हमारी है, कई सारी है, और बहुत अद्भुत अनूठे व्यक्ति हैं, काम करना है उनके साथ।
जी। जी जी।
उनके साथ काम नहीं हुआ। सलमान जी के साथ अभी तक हमने काम करने का अवसर हमें नहीं मिला।
नहीं हुआ है। हम्म।
बहुत सारे एक्टर्स हैं जिनके साथ हमने काम करने का भी मौका नहीं मिला है।
भट्ट साहब, Mahesh Bhatt.
भट्ट साहब के बारे में तो मैंने इतना बोला, और भट्ट साहब उन व्यक्तियों में से हैं कि जब कभी उनका निर्देशित करने का तरीका बड़ा अनूठा है कि सीन अगर कुछ होने वाला है और तो वो उस सीन के बारे में एक्टर से बात नहीं करते हैं।
हम्म। हम्म।
वो उस सीन का जो सुर होता है उससे संबंधित कोई निजी ज़िंदगी के उस सुर के ऊपर वो आपसे चर्चा करते रहेंगे करते रहेंगे और शॉट तैयार हुआ, वो कहते हैं अच्छा चलो शॉट लेते हैं। तो आपको वो फाइन ट्यून कर देते हैं उस सुर में, क्योंकि उनको इतना पता होता है कि एक्टर है तो इसको लाइनें तो याद होंगी ही। तो आपका सुर बना के वो आपको उस फ्रेम में खड़ा कर देते हैं और फिर आपके सुर से उसी सुर में आप वो लाइनें बोल रहे होते हैं जो लेखक ने लिखी होती हैं।
हम्म।
तो वो जो परफॉर्मेंस में अभिनेता के अभिनय में वो जादूगरी दिखाई देती है। तो इसका श्रेय भट्ट साहब को जाता है। तो भट्ट साहब बहुत कमाल के अभिनेता निर्देशक हैं।
निर्देशक है।
उनको जीवन की बहुत समझ है। उन्होंने जीवन को बहुत अच्छे से और गहराई के साथ जिया है, समझा है और सारे उतार चढ़ाव उन्होंने अपने जीवन में देखे हुए हैं। बड़जात्यास के साथ काम करना है, अभी तक नहीं कर पाए हैं, लेकिन मैं भी ये जानता हूँ कि पटकथा कहीं लिखी जा रही होगी और जब लिखी जा रही होगी तो सही समय पे अपने आप या तो आप वहाँ पहुँच जाएंगे या पटकथा आप तक पहुँच जाएगी, किरदार आप तक पहुँच जाएगा।
हाँ। हम्म।
तो मैं जो आपने कहा कि नए लोगों से आप क्या कहते हैं कि अपने मन में ख्वाहिश रखें, इच्छा रखें, अपने बारे में कभी भी कृपणता से ना सोचें, कंजूसी से ना सोचें।
हम्म।
अपने बारे में अगर सोचना है तो बिल्कुल चक्रवर्ती सम्राट की हैसियत से सोचिए, लेकिन अपने हिस्से में जो काम जब मिल रहा है तो फिर जो मिले उस कार्य को फिर उसी मादे और उसी हुनर और उसी गरिमा के साथ करिए कि जैसे चक्रवर्ती सम्राट के द्वारा एक बहुत छोटा सा किया गया काम है। तो बड़े लोग कभी भी छोटे काम को भी अगर हाथ लगाते हैं तो उसमें भी एक बड़ापन आ जाता है।
बड़ापन आ जाता है। धन्यवाद सर इस बातचीत के लिए, इस बहुत प्यारी बातचीत के लिए। बाकी दोबारा मिलेंगे आपसे जल्दी।
बहुत बहुत धन्यवाद अविनाश, और खूब सारी शुभकामनाएं आपको और आपके माध्यम से जो दर्शक देख रहे हैं उनको भी कि सबके शिव संकल्प पूरे हों, ऐसी हमारी गुरुदेव भगवान से प्रार्थना है।
Thank you sir, thank you so much.
प्रणाम, मेरा नाम है ashutosh rana और आप मुझे देख रहे हैं bollywood bubble पर।